तो भाइयों, आपके आज सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे, आपके डाउट क्लियर हो जाएँगे कि psl और एनरोलमेंट के जो भी डाउट हैं आपके सारे क्लियर करने वाला हूं, क्योंकि मैं यहां पे एनालिसिस ला चुका हूं जो कि एक्स ग्रुप का वन ट्वेंटी ट्वेंटी वन का psl जो आया है लिस्ट उसके बारे में। तो भाई इसमें आपको बताऊंगा कि कौन-कौन सेफ है और किसको भाई टेंशन लेने की अभी ज़रूरत है और किसको सेकंड चांस मिलने वाला है। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी अच्छे से इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो भाई वीडियो को कंप्लीट देखना, नहीं तो कुछ समझ नहीं आने वाला। तो भाई वीडियो को कंप्लीट देखोगे तभी आपको एक एक चीज़ समझ आएगी। आपको किसी भी पॉइंट पे डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं आपको पक्का रिप्लाई दूंगा। और दोस्तों चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपसे कोई भी आपका जो भी आए अपडेट तो आपसे कोई मिस ना होने पाए। और अगर दोस्तों आप शेयर करना चाहते हैं अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, ताकि उनको भी जो psl का रिव्यू है उनको भी पता चल सके, उनको भी, उनको भी पता चल सके कि वो कितना सेफ है या नहीं है। और दोस्तों चलिए आपको सीधा दिखाते हैं इंटेक वन ट्वेंटी ट्वेंटी का psl और आपको एनालिसिस दिखाते हैं। तो भाइयों इसमें क्या था, इसमें एक्स ग्रुप के कैंडिडेट जो थे वो 2880 थे। जो वैकेंसी आई थी उसमें मेन कितने थे, 2630 थे, जिसमें एक्स ग्रुप वाले सिर्फ 2880 थे। स्टैंड बाई में जिसको रखा गया था वो 250 बच्चों को स्टैंड बाई में रखा गया था, जिसको कि अभी चांस मिलेगा जो नई psl लिस्ट आई है उसके हिसाब से। और एनरोलमेंट की जो कट ऑफ गई थी ना भाइयों, वो गई थी 34.75 और जो psl की कट ऑफ गई थी वो गई थी 28। तो भाई आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। ये है इंटेक टू ट्वेंटी ट्वेंटी, जो कि intake one twenty twenty one psl के नीचे ही इसकी psl की आई थी, अ, लिस्ट। तो भाइयों अब बात कर लेते हैं new intake one twenty twenty one की, जिसका आप सभी वेट कर रहे हो। तो भाई इसके बारे में बता दूं, ये एक्स ग्रुप की बात करते हैं हम। एक्स ग्रुप में टोटल psl कैंडिडेट जो थे भाई वो 3274 कैंडिडेट थे, जिसमें रैली का जो कट ऑफ गया ना भाई ये 27.5 गया है और एब्सेंट कैंडिडेट थे वो है 57। अनफिट भाई देखो कितने सारे निकल गए, एक हज़ार दो सौ तिरालीस। और जो फिट कैंडिडेट होंगे ना वो 2400 से 2500 के बीच होंगे। ये काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि सर हम फिट हैं कि नहीं हैं, कितने के बीच में हम फिट हो, होंगे अगर हमारे इतने नंबर है। तो भाई अगर आप 2400 से 2500 के बीच हो तो आप फिट हो। अब देख लेते हैं किसको प्रायोरिटी मिलेगी, किसका चांसेस ज़्यादा है, सेकंड चांस किसको मिलेगा। तो भाई जब प्रायोरिटी की बात करें तो रैली रैली का जो पेपर हुआ था भाई उसका जो कट ऑफ गया था ना वो 30 गया था। तो ये 30 कट ऑफ है, इस 30 से जो ज़्यादा उसको प्रायोरिटी मिलने वाली है। और रैली का psl कट ऑफ है वो 27.5 है।
और जो एनरोलमेंट आउट कैंडिडेट हैं तो उनको तो बुलाया जाता है, लेकिन कब बुलाया जाएगा? वो जो 28 से 34.75 के बीच होंगे, उनको बुलाया जाएगा। ऐसा आप सोच रहे होगे, लेकिन ऐसा भाइयों नहीं है। पिछले साल क्या हुआ था कि जब आई थी कट ऑफ़ एनरोलमेंट की, सपोज़ आई होगी 25 से 30 के बीच में, तो 30 से जो पार थे सिर्फ़ उनको ही बुलाया गया था। तो भाइयों, आपको अगर आपका 34.75 से पार है तभी आपको बुलाया जाएगा, इसके बिटवीन है तो फिर आपका मुश्किल है। तो ये एक डाउट था, तो इसको मैंने क्लियर कर दिया। I hope दोस्तों आपके कोई डाउट नहीं रह गए होंगे। अगर कोई डाउट रह भी गए हों तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं आपको पक्का रिप्लाई दूंगा। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और दोस्तों को शेयर करो ताकि उनको भी सब कुछ पता चल सके। तो दोस्तों कल फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।